नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल में Investment Ki Jankari। आज के इस वीडियो में मैं आपको post office के IFSC Code के बारे में बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी लंबे समय के बाद ये इंतज़ार खत्म हो गया है। post office का IFSC Code आ गया है। अब इस IFSC Code की मदद से आप post office में इजीली फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं बैंक से। NEFT RTGS की सर्विस अब आपको यहाँ पर 1 मई 2022 से शुरू हो जाएगी और इसका आप बेनिफिट ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर मैं post office के IFSC Code के बारे में बताऊं तो ये कुछ इस प्रकार का है। आप इसे नोट कर सकते हैं और फ्यूचर में यूटिलाइज कर सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं I P O S double zero double zero D O P, इस प्रकार का ये IFSC Code लिखा गया है। ये जो IFSC Code है ये हर post office के लिए सेम है। जैसा कि आप जानते हैं कि बैंक में हर बैंक का अलग-अलग ब्रांच का अलग-अलग IFSC Code होता है, बट यहाँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक ही IFSC Code रखा है ऑल इंडिया हर post office के। यहाँ ब्रांच के हिसाब से कोई भी डिफरेंस नहीं है, तो आपको यही IFSC Code use करना है। जब भी आप यूज़ करेंगे कोई फंड ट्रांसफ़र करने के लिए तो आपको यही IFSC Code use करना है। अकाउंट नंबर आपका जो post office का होगा वो आपको डालना रहेगा। अब आगे मैं अगर बताऊं तो बेनिफिट्स के बारे में, post office के कस्टमर को बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। इसकी मदद से आप post office से बैंक में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बैंक से post office में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और आने वाले समय में गवर्नमेंट इसमें ये भी facility देगी कि आप अपने बैंक अकाउंट से डायरेक्ट पीपीएफ में और सुकन्या में भी पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आपको आईपीपी अकाउंट की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि आप जानते हैं अभी पीपीएफ और सुकन्या में अगर ऑनलाइन ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको आईपीपी भी यानी कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट ओपन करना पड़ता था, बट अब वो बैंक से भी इसकी facility जल्द ही शुरू करने वाले हैं। जैसे ही इसकी अपडेट आएगी इसकी वीडियो की लिंक मैं आपको इस डिस्क्रिप्शन के नीचे दे दूंगा और आप वहां से इसे देख सकते हैं। अब मैं अगर बात करूं इसके post office और I F, I P B के IFSC Code के बारे में, तो ये जानना भी बहुत ज़रूरी है। इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि बहुत सारे व्यूअर्स क्या करते हैं, कस्टमर्स इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और वो भूल IFSC Code डाल देते हैं, जिसके कारण उनका पैसा अटक जाता है। तो post office सेविंग्स अकाउंट का जो IFSC Code है यहाँ पर आप देख सकते हैं I P P I P O S double zero double zero D O P है। और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक यानी कि I P P B account का जो IFSC Code है वो है I P O S double zero double zero double zero one. तो इसमें आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। जब भी, भी आप पैसे को फंड को ट्रांसफर करेंगे, जौन सा आप अकाउंट यूज कर रहे हैं उसी अकाउंट के हिसाब से वही IFSC Code डालना है, वरना आपका फंड अटक जाएगा कहीं पर भी और वो ट्रांसफर नहीं हो पाएगा, ना ही रिवर्सल हो पाएगा, आपको मुश्किल में आप पड़ सकते हैं।
आने वाले वीडियो में मैं आपको और एक डिटेल्स देने वाला हूं post office के NEFT के और RTGS के बारे में, जिसमें कि मैं बताऊंगा कि कैसे आप प्रोसेस कर सकते हैं, क्या प्रोसेस रहेगा पूरा इसको फंड ट्रांसफर करने का, क्या चार्जेस रहेंगे NEFT RTGS के चार्जेस के बारे में बताऊंगा, लिमिट्स के बारे में भी हम जानेंगे कि कितना अमाउंट एक दिन में हम कितना अमाउंट को ट्रांसफर कर सकते हैं और साथ ही क्या टाइमिंग रहने वाला है, किस समय में हम कितना अमाउंट ट्रांसफर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ ये अपडेट आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि और भी लोग POSB के IFSC Code के बारे में जान सकें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और भी लोग इसके बारे में जान सकें। Thank you.